नमस्कार ईपीजी पाठशाला हिंदी में आपका स्वागत है। मैं डॉक्टर राजेश पासवान, जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय के भारतीय भाषा केंद्र में हिंदी का एसोसिएट प्रोफेसर हूँ। आज हम हिंदी साहित्य के इतिहास के अंतर्गत ज्ञानाश्रयी काव्यधारा पर बातचीत करेंगे। इस इकाई के अध्ययन के उपरांत आप भक्ति काल की प्रमुख काव्यधाराओं को जान पाएँगे, निर्गुण एवं सगुण धारा का भेद समझ सकेंगे, निर्गुण धारा के एक अंग ज्ञानाश्रयी काव्यधारा का परिचय प्राप्त कर सकेंगे, ज्ञानाश्रयी काव्यधारा के प्रमुख सिद्धांतों को जान सकेंगे, ज्ञानाश्रयी काव्यधारा के प्रमुख संतों और उनकी रचनाओं का परिचय प्राप्त कर सकेंगे और इस धारा की प्रमुख विशेषताओं को समझ सकेंगे। तो हम बात करते हैं इसकी प्रस्तावना पे। हिंदी साहित्य का भक्ति काल साहित्य के इतिहास का स्वर्ण काल माना जाता है। भक्ति काल के पूर्व सहजयानी, ब्रजयानी, वाम मार्गी आदि साधना पद्धतियों ने साधना का क्षेत्र सुगम बनाने के बजाय दुर्गम बना दिया था। सामान्य जन के लिए भक्ति का मार्ग किसी तरह से सुगम बनाया जाए, उसकी आवश्यकता लंबे समय से बनी हुई थी। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने लिखा है, जिस समय मुसलमान भारत में आए उस समय सच्चे धर्म भाव का बहुत कुछ ह्रास हो गया था। प्रतिवर्तन के लिए बहुत बड़े धक्कों की आवश्यकता थी। यह धक्का भक्ति काल के कवियों ने लगाकर भक्ति मार्ग को सुगम बनाने का प्रयास किया। भक्ति काल में भक्ति की दो धाराएँ विकसित हुई, निर्गुण काव्य धारा और सगुण काव्य धारा। इन दोनों धाराओं की दो दो उपधाराएँ हुई। निर्गुण भक्ति का विकास ज्ञानाश्रयी धारा और प्रेमाश्रयी धारा में हुआ तथा सगुण भक्ति का विकास कृष्ण भक्ति धारा और राम भक्ति धारा में हुआ। निर्गुण भक्ति के संतों ने ब्रह्म के निर्गुण रूप स्वरूप को स्वीकार किया और सगुण भक्ति के कवियों ने ब्रह्म के अवतारी रूप को स्वीकार किया। निर्गुण भक्ति के विकास के संदर्भ में आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने लिखा है, हृदय पक्ष शून्य सामान्य अंत साधना का मार्ग निकालने का प्रयत्न नाथपंथी कर चुके थे, पर रागात्मक तत्व से रहित साधना से ही मनुष्य की आत्मा तृप्त नहीं हो सकती थी। महाराष्ट्र देश के प्रसिद्ध भक्त नामदेव ने हिंदू मुसलमान दोनों के लिए एक सामान्य भक्ति मार्ग का भी आभास दिया। उसके पीछे कबीरदास ने विशेष तत्परता के साथ एक व्यवस्थित रूप से यह मार्ग निर्गुण पंथ के नाम से चलाया।
अब हम इसके नामकरण पे विचार करेंगे। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने ही भक्ति काव्य को सगुण एवं निर्गुण काव्यधारा के रूप में विभाजित करते हुए निर्गुण काव्यधारा को पुनः ज्ञानाश्रयी एवं प्रेमाश्रयी में विभाजित किया है। यह विभाजन इस मान्यता का प्रतीक है कि इस काव्यधारा के कवि अपनी साधना पद्धति में ज्ञान को सर्वाधिक महत्व देते हैं। हजारी प्रसाद द्विवेदी ने इस काव्यधारा को निर्गुण काव्यधारा कहा है। परशुराम चतुर्वेदी एवं डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने इस काव्यधारा को संत काव्य परंपरा कहा है। संत शब्द का सामान्य अर्थ सज्जन है। कबीर और रैदास ने भी संत शब्द का प्रयोग किया है। ज्ञानाश्रयी काव्यधारा के संतों ने शास्त्र के ज्ञान की अपेक्षा अनुभव से प्राप्त ज्ञान को श्रेष्ठ माना है, इसलिए उन्हें ज्ञानाश्रयी अथवा ज्ञानमार्गी कहा गया है। निर्गुण भक्ति के स्वरूप पे चर्चा करते हुए हमें यह ध्यान रखना चाहिए कि भारतीय चिंतन में भक्ति के मुख्यतः दो प्रकार बतलाए गए हैं, सगुण और निर्गुण। जो साधक सर्वशक्तिमान ईश्वर की को अपनी कल्पना से एक मानवीय रूप प्रदान करता है तथा श्रद्धा और प्रेम के साथ उनकी लीलाओं का गुणगान करता है, वह सगुण कहलाता है। इसके बरक्स निर्गुण साधक ईश्वर की कल्पना किसी एक रूप में नहीं करता, बल्कि उसके सर्वव्यापी रूप को ही अपनी श्रद्धा और समर्पण का आधार बनाता है। भक्ति आंदोलन में संतों ने ईश्वर के निर्गुण रूप को अपनी साधना का आधार प्रमुखता से बनाया। ज्ञान मार्गी शाखा में ज्ञान का अर्थ न तो साधारण इंद्रियजन्य ज्ञान से है, न ही बौद्धिक तर्क वितर्क से प्राप्त दार्शनिक ज्ञान से। इस पंथ में ज्ञान से तात्पर्य है अनुभवजन्य ज्ञान से। कबीरदास इसे आंखन देखी कहते हैं। वे कहते हैं, तू कहता कागद की लेखी, मैं कहता आंखन की देखी। ज्ञानाश्रयी शाखा की परंपरा हमें पूर्व में भी मिलती है, जो निर्गुण संवेदना भक्ति काल में संतों द्वारा व्यापक रूप से अपने समय और समाज को प्रभावित करती है, उसके बीज पूर्ववर्ती साहित्य में भी मिलते हैं। श्वेताम्बरोपनिषद में निर्गुण शब्द उस अद्वितीय परमात्मा के लिए आया है जो सभी भूतों में अंतर्निहित है, जो सर्वव्यापी है, जो सभी धर्मों का अधिष्ठाता है, सभी कर्मों का अधिष्ठाता है, जो सबको चेतना बांटता हुआ भी स्वयं निरुपाधि है। गीता में भी निर्गुण ब्रह्म की चर्चा एवं व्याख्या है। कठोपनिषद, बृहदारण्यक उपनिषद आदि में निर्गुण ब्रह्म की चर्चा है। बौद्ध दर्शन तथा नाथ सिद्धों की दार्शनिक परंपरा में भी निर्गुण संवेदना की उपस्थिति है। बौद्ध दर्शन ने ब्राह्मण वर्चस्व, ईश्वर पूजा का विरोध, जाति भेद का विरोध, आध्यात्मिक दुखों से मुक्ति के बदले भौतिक दुखों से मुक्ति का समर्थन तथा ज्ञान एवं तर्क को प्रमुखता दिया।
इसने अपने अनुभव एवं तर्क की कसौटी पर परखे हुए सत्य को ही मानने को कहा। शब्द प्रमाण की जगह प्रत्यक्ष प्रमाण को मानने का आग्रह किया। इससे धार्मिक अंधविश्वास से त्रस्त दलित पिछड़ी पिछड़ी जातियों ने बौद्ध धर्म में एक नई रोशनी देखी तथा इस वर्ग ने बौद्ध धर्म के विचारों को अपनाया। इस परंपरा के प्रवर्तन का श्रेय कबीर दास को दिया जाता है। उनसे पूर्व भी अनेक संत हो चुके थे, जिनमें नामदेव का नाम प्रमुख है। उन्होंने संपूर्ण उत्तरी भारत का भ्रमण किया तथा अपने सिद्धांतों का प्रचार प्रसार किया। कबीर, रैदास, दादू आदि संतों ने भी संत नामदेव का श्रद्धापूर्वक उल्लेख किया है। इनकी हिंदी में रचित पदावली बड़ी संख्या में मिलती है। पंद्रहवीं शताब्दी में कबीर दास का प्रादुर्भाव हुआ, जिन्होंने अपनी प्रखर प्रतिभा से एवं कवि सुलभ सरितता से ज्ञान काव्य परंपरा का सारे भारत में प्रचार किया। कवि कबीर के बाद यह परंपरा कई पंथों में विभक्त होकर आगे बढ़ती गई। दादू पंथ, निरंजनी संप्रदाय, दरियादासी संप्रदाय, चरणदासी संप्रदाय, रामस्नेही पंथ आदि ने निर्गुण काव्य परंपरा का ही कई अर्थों में विस्तार किया। इन सभी संप्रदायों का मूल स्वरूप एक ही था। ज्ञानाश्रयी शाखा की प्रमुख प्रवृत्तियाँ। हिंदी का भक्ति काव्य एक विशेष सामाजिक सांस्कृतिक परिस्थिति की उपज है। कुछ प्रवृत्तियाँ ऐसी हैं जो समस्त भक्ति काव्यधारा में उपस्थित हैं। फिर भी प्रत्येक काव्यधारा में कुछ विशिष्ट प्रवृत्तियाँ भी हैं जो उनकी निजी पहचान कराती हैं। ज्ञानाश्रयी काव्यधारा की सुदीर्घ परंपरा की कुछ प्रवृत्तियाँ निम्न हैं। सहज अनुभूति का काव्य। ज्ञानाश्रयी काव्यधारा भावनात्मक एवं अनुभूति प्रवण जनकाव्य है, तत्, जिसका प्रेरणा स्रोत था सामान्य जन का कल्याण। इन कवियों ने जीवन के विभिन्न क्षेत्रों में शोषित और पीड़ित प्रताड़ित मानव की समस्त परिस्थितियों एवं भावनाओं का गंभीर चित्रण किया है। यह काव्यधारा इतना अनुभवपूर्ण है कि उसमें तत्कालीन जनजीवन का पूर्ण बिंब उपस्थित हो गया है। यह काव्यधारा निराशा, वासना, प्रतिरोध, प्रतिशोध और प्रतिहिंसा के अंधकार में भटकते मानव समाज को प्रेरणा और प्रकाश देने वाला है। इस काव्यधारा के अधिकांश कवि समाज के निम्न वर्ग या सामान्य वर्ग से आते थे, जिनके लिए शास्त्र वर्जित था, इसलिए उन्होंने आत्मानुभव को प्रधानता दी। इनका मूल उद्देश्य था अशिक्षित जनता में सत्य का निरूपण करना, कथनी करनी में तारतम्य पर बल देना तथा नाम के माधुर्य को घर घर पहुंचाना। उदात्त अनुभूति की हृदय स्पर्श व्यंजना इस काव्य की अनन्य विशेषता है। संतों का निर्मल व्यक्तित्व। इस परंपरा से संबंधित कवियों का व्यक्तित्व आत्मविश्वास से परिपूर्ण है। उनमें किसी प्रकार की आत्महीनता नहीं है, जो उस विचारधारा से आई है कि क्षुद्र से क्षुद्र व्यक्ति में भी ब्रह्म का अस्तित्व है। जैसा सत्संग ज्ञान अनुभव इन्हें मिला था, उसने इनके व्यक्तित्व को पूर्णतः शोधित, परिष्कृत एवं निर्मल बना दिया था।
सहज जीवन का समर्थन। सिद्धों एवं नाथों की परंपरा से संबद्ध होते हुए भी ये लोक पद्धति के विरोधी नहीं थे। अस्वाभाविक चमत्कार एवं तुच्छ साधना से वे ऊपर उठे हुए थे। इन्होंने अध्यात्म का ऐसा मार्ग खोजा जो समाज की चारदीवारी की मर्यादा के भीतर रहकर अग्रसर होता था। किसी संत ने गृहस्थ धर्म का विरोध नहीं किया, गृह त्याग गृह त्याग का समर्थन नहीं किया, भोगवाद का समर्थन नहीं किया। वेद ही अंतिम सत्य नहीं है, वर्णाश्रम एवं जातिवाद व्यर्थ है। सत्य, अहिंसा एवं सदाचार के अनुभवों से ही आत्मोन्नयन होता है। यह इनका सहज पंथ था। वैष्णव भक्ति धारा से भी इन्होंने प्रेमा भक्ति एवं नाम स्मरण को ग्रहण कर लिया, जो सहज साधना के अंग थे। तात्पर्य यह कि उन्होंने विभिन्न धर्मों, मतों का समानीकरण या वैज्ञानिकरण करते हुए धर्म को एक विश्व धर्म के रूप में प्रतिष्ठित किया। ज्ञान का स्वाभिमान। अपनी सामाजिक स्थिति के कारण कुछ कवियों में उग्रता आई है तो कुछ कवियों में विनम्रता। इन कवियों को चूँकि शिक्षा नहीं मिली थी, उन्होंने अनुभव को ज्ञान से श्रेष्ठ बताया तथा अपने अर्जित ज्ञान पर गर्व प्रदर्शित किया। उनके ज्ञान गर्व ने चमत्कारपूर्ण रूपकों, उक्तियों, उलटबासियों के रूप में अभिव्यक्ति पाई है। यह ज्ञान का गर्व ही है जिसके कारण कबीरदास पूछ सकते हैं, जो तू बाभन वाभिनी जाया और राह ते क्यों नहीं आया, जो तू तुरक तुर्कनी जाया, पेटे काहे न सुन्नत कराया। और दोनों संप्रदायों से उत्तर देते नहीं बनता। यह काव्यधारा ज्ञान के द्वारा पारंपरिक एकता की भावना में वृद्धि करती है। वेदों की सर्वोच्चता का खंडन खंडन। संतों ने शास्त्रीय ज्ञान का खंडन किया है। इस प्रक्रिया में वे, वे वेदों को सर्वश्रेष्ठ प्रमाण मानने की धारणा का भी खंडन करते हैं। समाज के निम्न वर्ग से आने के कारण उनके लिए वेद, उपनिषद, पुराण इत्यादि शास्त्रों का अध्ययन संभव नहीं था। कुछ लोगों द्वारा इन्हीं शास्त्रों के सहारे उन निम्न जातियों जातियों पर विभिन्न तरीके से प्रतिबंध थोपे जा रहे थे, जिसे इन संतों ने अस्वीकार किया। संतों ने अपनी वाणियों में शब्द प्रमाण की जगह प्रत्यक्ष प्रमाण को अधिक वरीयता दी है। वे स्वतः अनुभव किए हुए सत्य को अधिक प्रमाणित मानते हैं वनस्पत पुस्तकीय ज्ञान के। कबीरदास कहते हैं, तू कहता कागद की लेखी, मैं कहता आंखन की देखी। इन संतों की वेदों तक पहुँच नहीं थी और जिनकी पहुँच थी उन्होंने वेदों के नाम पर अत्यधिक भ्रमजाल फैला रखा था। कबीरदास ने लिखा है, वेद पुराण पढ़त अस पांडे, खर चंदन जैसे भारा, राम नाम तत् समझत नाही, अंत पड़े मुखी छारा। इस कारण संतों ने वेदों की आलोचना की। जातिगत वर्णगत श्रेष्ठता का खंडन।
निर्गुण कवियों ने जाति, धर्म, वर्ण की श्रेष्ठता का खंडन किया है। निर्गुण परंपरा के अधिकांश संत समाज के निम्न वर्ग से ही थे। वे सभी लोग जातिगत विषमताओं का दंश अनुभव कर चुके थे, इसलिए उन्होंने जातिगत श्रेष्ठता का खंडन किया। संत रैदास ब्राह्मण वर्चस्व का विरोध करते हुए कहते हैं, रैदास ब्राह्मण मत पूजिए, जो हवे गुणहीन, पूज ही चरण चंडाल के, जो हवे गुण प्रवीण। जन्म जाति मत पूछिए, का जात अरुपात, रैदास पूत सब प्रभु के, कौन ही जात कुजात। ईश्वर की सर्वव्यापकता का समर्थन। निर्गुण परंपरा के संतों ने मंदिरों, मस्जिदों में ईश्वर एवं अल्लाह के नाम पर व्याप्त पाखंड पाखंड एवं अंधविश्वास का पुरजोर विरोध किया है। उन्होंने इस बात की वकालत की कि ईश्वर किसी मंदिर, मस्जिद या मूर्तियों में मौजूद नहीं है, बल्कि वह सर्वव्याप्त है। प्रत्येक जीव में ब्रह्म का अंश मौजूद है। इस ईश्वर का कहीं कोई आवास नहीं है, बल्कि वह निर्गुण और निराकार है। वह अगम्य और अगोचर है। संत रैदास कहते हैं, निश्चल निराकार अज अनुपम, निर्भय अति गोविंदा, अगम अगोचर अक्षर अतरक, निर्गुण अति आनंदा। माया निरूपण। ज्ञानाश्रयी कवियों ने माया पर बहुत कुछ लिखा है। मिथ्या ज्ञान ही माया है। रस्सी में सर्प का ज्ञान भ्रम या माया है। कबीर ने माया के कई रूपों का वर्णन किया है। माया सृष्टि का कारण है, अविद्या है, शक्ति है, सांसारिक संबंधों की भी जननी है। मैं और मेरा यह माया ही बोध देती है। माया दुखों की जड़ है, यह ज्ञान विरोधी है, यह महाठगनी है, यह सन्मार्ग से विचलित करती है। कबीरदास कहते हैं, कबीर माया मोहिनी जैसे मीठी खाड़। कबीर के अनुसार माया वासना को जन्म देती है। ब्रह्म में जो माया है, पिंड में वही कंचन है। जीव और जगत। सभी ज्ञानाश्रयी कवियों ने जीव और जगत के संबंध में लिखा है। जहाँ वे जीवन जगत जगत को ब्रह्म का अंश मानते हैं, वहाँ वे अद्वैतवाद के नज़दीक हैं। कबीर कहते हैं, समस्त जीवात्मा एक है, परंतु रूपाकार में पृथक है। यानी जल एक ही तत्व है, भले उसका नाम कुछ भी हो या किसी भी आकार में रखा हो। स्वर्ण मूलतः एक ही है, उसके आभूषण भले अलग अलग हैं। पानी ही थे हिम भया, हिम हवे गया बिलाए, जो कछु था सोई भया, अब कछु कहा न जाए। कबीर आदि संत मानते हैं कि जगत की उत्पत्ति ब्रह्म से होती है और नष्ट होकर जगत उसी ब्रह्म में समाहित हो जाता है। तात्पर्य कि संतों की जगत संबंधी अवधारणा अद्वैतवादियों जैसी है। कबीर दास जगत को स्वप्न कहते हैं। गुरु महिमा का आख्यान। समस्त ज्ञान मार्गी काव्यधारा में गुरु महिमा को श्रेष्ठ साधन कहा गया है। भक्त कवियों ने भी गुरु को महत्व दिया है, मगर संत कवि तो गुरु को गोविंद ही मानते हैं, क्योंकि वही ज्ञान देता है, यह पहचान कराता है, यह पहचान कराता है कि यह ईश्वर है। सदगुरु ही इनके लिए ईश्वर तुल्य है।
सामाजिक असमानता का विरोध। अधिकांश संत कवियों का संबंध समाज में निम्न समझे जाने वाली जातियों से था। समाज में व्याप्त सामाजिक असमानता का दर्द इन कवियों ने झेला था। अतः इन कवियों ने समाज को ऊंच नीच में विभाजित करने वाली वर्ण व्यवस्था और जाति भेद का मुखर ढंग से खंडन किया। संतों ने अपने अनुभवजन ज्ञान के आधार पर जाति की जगह कर्म आधारित समाज के निर्माण की बात कही और ब्राह्मणों की श्रेष्ठता का युक्तिपूर्ण ढंग से खंडन किया। कबीर के शब्दों में, पहरी जनेऊ जो ब्राह्मण होना, मेहरी क्या पहिराया, वो तो जन्म के सुदृढ़ पर से तुम पांडे क्यों खाया। रहस्यवाद, नाम स्मरण एवं प्रेम प्रेम भावना। इन कवियों में अनेक रहस्यात्मक उक्तियाँ मिलती हैं, जो शंकर अद्वैत तथा नाथ संप्रदाय साधना का प्रभाव है। संत काव्य में अलौकिक एवं गूढ़ प्रेम की व्यंजना हुई है, यही इनका रहस्यवाद है। कबीर के इस प्रसिद्ध दोहे पर अद्वैत का स्पष्ट प्रभाव देखा जा सकता है। जल में कुंभ कुंभ में जल है, बाहर भीतर पानी, फूटा कुंभ जल जल ही समाना, यह कथ कहे ज्ञानी। तर्क, जिज्ञासा, विस्मय एवं तत्वानुभूति इनके रहस्य चिंतन के अंग हैं। संत काव्य में रहस्यवाद के दो रूप हैं, हठयौगिक रहस्यवाद और सूफीमत प्रभावित प्रेम संलक्षण रहस्यवाद। हठयौगिक रहस्यवाद में कुंडलिनी, चक्र, अनहद, नाद, इंगला, पिंगला आदि की चर्चा मिलती है। प्रायः रहस्यवाद को प्रतीकों द्वारा व्यक्त किया गया है। रस गगन गुफा में अजर झरे, अजपा सुमिरण जाप करे, बिनु बाजा झनकार उठे, जहाँ समझी परे जब ध्यान धरे, बिनु चंदा उजियारी दरसे, जहाँ तहाँ हंसा नजरी परे। सूफियों के प्रेम दर्शन का प्रभाव। सूफी परमात्मा को प्रेम स्वरूप मानते हैं और उसे प्रेम के माध्यम से ही प्राप्त करते हैं। सूफियों के प्रेम दर्शन का प्रभाव संत कवियों पर भी पड़ा है। तथा तथापि संतों को प्रेम पद्धति भारतीय ही रही है, अर्थात उन्होंने परमात्मा को प्रियतम माना है और स्वयं को प्रियतमा। हरि मोर पीयू मैं हरि की बहुरिया कहते समय कबीर इसी प्रेम संबंध की बात करते हैं। इस स्थिति के चित्रण के लिए संयोग एवं वियोग दोनों के चित्र बड़े खड़े किए गए हैं। संयोग की अपेक्षा वियोग चित्रण में मन मर्मस्पष्टता अधिक है। वैष्णव चिंतन का प्रभाव। ज्ञानाश्रयी काव्य परंपरा पर वैष्णव दर्शन एवं चिंतन का भी प्रभाव है। कबीर ने बार बार वैष्णव की प्रशंसा की है और शाक्तों की निंदा की है। वस्तुतः इन संतों ने राम, गोपाल आदि नामों के अतिरिक्त भक्ति भावना भी वैष्णवों से ली है। अहिंसा का तत्व भी वैष्णव परंपरा संप्रदाय का ही है। बकरी पाती खात है ताकि काढ़ी खाल, जो नर बकरी खात है ताको कौन हवाल। नारी के प्रति कठोरता। प्रायः सभी संत कवि नारी के प्रति असहिष्णु हैं। उन्होंने उसकी निंदा की है। संभवतः उन्होंने नारी की आसक्ति के कारण भिक्षुओं तथा नाथों सिद्धों के पतन को देखा था। कबीर कहते हैं, नारी तो हम हूँ करी, तब ना किया विचार, जब जानी तब परिहरी, नारी महाविकार।
मगर उसी कबीर ने चरित्रवान एवं सती नारियों की प्रशंसा की है। भाषा एवं शैलीगत प्रवृत्तियाँ। इन सभी कवियों ने प्रधानतः मुक्तक काव्य लिखा है। इनमें दोहा और पद की प्रधानता है। इनके पद गेय हैं। इन्होंने दोहा, चौपाई, फाग, हिंडोला आदि लोकगीतों में के लय में काव्य रचना की है। सभी ज्ञानाश्रयी कवियों ने भोजपुरी, ब्रजभाषा, खरी बोली, राजस्थानी आदि हिंदी की बोलियों का प्रयोग किया है। इन संतों की मिलीजुली भाषा को सदुकरी भाषा कहा गया है। संत कवियों ने दीपक, कमलनी, सरोवर, जल, नागिन, नाग, हंस, भौरा, वृक्ष, पक्षी आदि प्रतीकों का प्रयोग किया है। उलटबांसी भी इनकी एक शैली है। इनकी भाषा में रस, छंद, अलंकार पर विशेष ध्यान नहीं है। सारा ज्ञानाश्रयी काव्य शांत रस का है, जो ऊपर से श्रृंगार रस का पद लगता है, वह भी मूलतः शांत रस ही है। अलंकारों का प्रयोग सायास नहीं, बल्कि स्वाभाविक है। दोहा, चौपाई, सोरठा इनके प्रिय छंद हैं। ज्ञानाश्रयी काव्यधारा के प्रमुख कवि एवं उनका काव्य कबीरदास। भारतीय धर्म साधना के इतिहास में कबीरदास एक महान विचारक एवं प्रगतिशील प्रतिभाशील कवि हैं, जिन्होंने शताब्दियों की सीमा पार कर आज तक जनता का पथ आलोकित किया है। उन्होंने सच्चे अर्थ में जनजीवन का मार्गदर्शन किया। कबीर के जीवन के संबंध में अनेक किंवदंतियाँ हैं। उनका जन्म काशी में हुआ था, वे जुलाहा थे। वे कुछ लोग ब्राह्मण कुलोत्पन्न भी मानते हैं। इस धारणा के पीछे यह सोच शायद काम कर रही है कि जो भी श्रेष्ठ है वह ब्राह्मण प्रदत्त है। जुलाहों ने कुछ ही समय में पूर्व हिंदू धर्म छोड़कर इस्लाम ग्रहण कर लिया था। उन्होंने विभिन्न प्रभावों को लिया, आत्मसात किया तथा पुनः उसका अतिक्रमण भी किया। उनका यही विद्रोही व्यक्तित्व सबको अभिभूत कर देता है तथा विद्रोही चेतना के कारण इनके काव्य की ताजगी आज भी बनी हुई है। कबीर की मुख्य रचना बीजक है, जिसके तीन खंड हैं, साखी, शब्द तथा रमैनी। साखी दोहे हैं जिनमें जीवन के अनुभवों को साक्षी साखी रखा गया है। शब्द पद हैं। रामायणी रामायण के विरोध में लिखा गया है, जो श्लोक चौपाई शैली में है। कबीर के रचना व्यक्तित्व के दो पक्ष हैं। जब वे जाति पाति, छुआछूत, पूजा नमाज, विभिन्न धार्मिक कर्मकांडों, कठिन योग साधनाओं की हँसी उड़ाते हैं तथा उन पर कटु प्रहार करते हैं। पाहन पूजे हरि मिले तो मैं पूजो पहाड़, या मन न रंगाए रंगाए जोगी कबरा, या अरे इन दोउन राह न पाई, हिंदुवन की हिंदवानी देखी तुर्कन की तुर्काई। जब वे परम प्रेम में डूबकर दाम्पत्य जीवन के प्रतीकों के माध्यम से अपना प्रेम प्रकट करते हैं, हरि मोरा पीयू मैं हरि की बहुरिया। इस रूप में कबीर के दिव्य प्रेम, व्यापक करुणा, गहरी विरहानुभूति एवं सर्वहित की भावना मिलती है। कबीर ने खुद लिखा है कि वे पढ़े लिखे नहीं थे। मसी कागज छुओ नहीं, कलम गहियो नहीं हाथ। कबीर ने श्रम को महत्व दिया, स्वयं गृहस्थ थे। कबीर के यहाँ शास्त्र ज्ञान या पांडित्य का महत्व नहीं था। कहते हैं, ढाई आखर प्रेम का पढ़े सो पंडित होए। उन्होंने संस्कृत की भी भरत रचना की है। संस्कृत है कूप जल, भाखा बहता नीर।
कबीर ने पुस्तकीय ज्ञान से अनुभवजन ज्ञान को श्रेष्ठ कहा है। तू कहता कागद की लेखी, मैं कहता आंखन की देखी। कबीरदास एक साथ समाज सुधारक, कवि, शास्त्र विरोधी एवं भविष्य दृष्टा थे। वे अत्यंत प्रगतिशील विचारों के थे। वे आने वाली शताधिक पीढ़ियों के प्रेरक हैं। निरक्षर होकर भी ज्ञान, वैराग्य, योग, भक्ति, हठयोग आदि का जो स्वरूप उन्होंने स्थिर किया है, वह अत्यंत सुबोध है। संत रैदास। रैदास भी निम्न कुलोत्पन्न संत थे, तथापि अपनी उत्तम जीवन शैली, उत्कृष्ट साधना पद्धति तथा प्रशंसनीय आचरण के कारण वे धर्म साधना के इतिहास में सादर स्मरण किए जाते हैं। इनका जन्म भी काशी में हुआ था। यह भी प्रसिद्ध है कि ये वे मीराबाई के गुरु थे। रैदास विवाहित थे तथा उनकी पत्नी का नाम लोना था। प्रसिद्ध है कि सिकंदर लोदी के आमंत्रण पर वे दिल्ली भी गए थे। कबीर की भांति रैदास भी प्रतिपाद्य को अधिक महत्व देते हैं। उनके लिए ब्रह्म अनुभूति एवं जिज्ञासा का विषय है। बाह्याचारों का विरोध करते हुए उन्होंने आभ्यंतरिक साधना को महत्व दिया है। अब कैसे छूटे राम रट लागी, प्रभु जू तुम चंदन हम पानी, जाकी अंग अंग वास समानी। हजारी प्रसाद द्विवेदी का कहना है, अनाडंबर, सहज शैली और निरीह आत्मसमर्पण के क्षेत्र में रैदास के साथ कम संतों की तुलना की जा सकती है। धर्मदास। कबीर के अनुयायी धर्मदास या धर्मदास का ऊँचा स्थान है। उनके अनुयायियों की शाखा धर्मदासी शाखा कहलाती है। इन्होंने ही कबीर की वाणी का संग्रह बीजक के रूप में संकलित किया था। इनके पदों में गंभीर भक्ति का विकास दिखाई देता है। इनकी रचनाएँ थोड़ी हैं, पर सरल भाव लिए हुए हैं। इनकी रचनाओं का एक संग्रह धर्मदास की वाणी के नाम से प्रकाशित है। इनका एक पद बहुत प्रसिद्ध है, मितवा मरैया सुनी करी गैलो, अपने बलम परदेश निकरी गयो, हमरा के किछु न गुण दे गैलो, जोगिन होके मैं बन बन ढूंढो। दादू दयाल। संत दादू का जन्म अहमदाबाद में सन पंद्रह सौ चौवन ईस्वी को हुआ था। राजस्थान में इनकी गद्दी स्थापित है। दादू के काव्य में ईश्वर की व्यापकता, सतगुरु की महिमा, जाति पाति का निराकरण, हिंदू मुस्लिम एकता, संसार की अनित्यता, नाम जप की महिमा आदि की प्रमुखता है। वे सीधे सरल संत थे। खंडन मंडन तथा वाद विवाद की इनकी रुचि नहीं थी। इनके स्वभाव में विनय मिश्रित मधुरता है। सच्ची साधना एवं विनम्रता के कारण दादू के पंथ का खूब प्रचार हुआ। इनके पंथ में रज्जब, सुंदरदास, प्रागदास, जनगोपाल दास आदि भी संत साधक एवं कवि उत्पन्न हुए हैं। निर्गुणी संत होकर भी दादू सगुन रूप को भी मान्यता देते हैं। कहा जाता है कि इनके बीस हजार पद एवं वाणी हैं, जिनमें आज बहुत कम उपलब्ध है। इनकी भाषा में सहजतापूर्ण गांधीर्य है। दादू पद जरी क्या पाइए, साखी कहे का होय, सत्य शिरोमणि साइयाँ तत न चिन्हा कोय, असत मिलई अंतर पड़ई, भाव भगति रम जाई, साधु मिलई सुख उपजई, आनंद भंग नवाई।
मलूकदास। मलूकदास का जन्म उस समय हुआ था जब भारतवर्ष में अकबर के साम्राज्य की प्रमुख सहयोगी समर्थक हिंदू जाति हो चुकी थी। यह जाति के खत्री थे तथा बाल्यावस्था से ही वैरागी थे। किसी सांसारिक काम में मन नहीं लगता था। इनके करीब बारह ग्रंथ हैं जिनके, जिनमें ज्ञान बोध, ज्ञान परोक्ष, विभव विभूति तथा रतन खान प्रसिद्ध हैं। इनमें कवि ने योग, ज्ञान, निर्गुण भक्ति तथा वैराग्य आदि का स्वरूप विवेचन किया है। कुछ पुस्तकों में अवतारों और चरित्रों का वर्णन है। इन्होंने अवधि और ब्रजभाषा में काव्य रचना की है। कहत मलुक जो बिनसिर खोवे, सो यह रूप बखाने, या नैया के अजब कथा कोई बिरला केवल जाने। मलूक दास की गद्दियाँ इलाहाबाद, जयपुर, गुजरात, मुल्तान, पटना, नेपाल आदि स्थानों पर हैं। इनकी रचनाओं में ज्ञानबोध, रतन खान, भक्त बक्षावली, विरदावली, गुरु प्रताप आदि उल्लेखनीय हैं। इनकी कुछ रचनाएँ बोलचाल की हिंदी में भी है। अजगर करे न चाकरी, पंछी करे न काम, दास मलूका कह गए सबके दाता राम। सुंदरदास। दादू पंथ के सर्वाधिक शिक्षित एवं विद्यान, विद्वान कवि सुंदरदास जाति के वैश्य थे। ये बाल्यकाल में ही दादू के शिष्य हो गए थे। ग्यारह वर्ष की उम्र में काशी आ गए तथा साहित्य एवं दर्शन का अध्ययन किया। अनेक भाषाओं के अनुसार सुंदरदास ने काफ़ी देशाटन किया था। उनकी रचित बयालीस पुस्तकें कही जाती हैं, जिनमें ज्ञान समुद्र तथा सुंदर विलास प्रमुख हैं। इनके अतिरिक्त रज्जब दास, पलटू दास, प्राणनाथ, धरनी दास, जगजीवन दास, चरण दास, सहजोबाई, दयाबाई आदि इस परंपरा के प्रमुख कवि हैं। आचार्य शिवपूजन सहाय की पुस्तक हिंदी साहित्य और बिहार में दरिया साहब, टेकमन नाम, बालखंडी दास, भीखम राम आदि को इसी परंपरा में माना है। डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने पीपा, सेना, धन्ना आदि अनेक कवियों की लंबी परंपरा होने का भी उल्लेख किया है। इस प्रकार तेरहवीं शताब्दी में बीसवीं सदी तक इस परंपरा का विच्छिन्न रूप से बने रहना तथा संपूर्ण भारत में विस्तृत होना इस काव्यधारा की लोकप्रियता एवं शक्तिमत्ता का प्रणाम प्रमाण है। निष्कर्ष के रूप में ज्ञानाश्रयी काव्यधारा का लोक पक्ष अत्यंत मजबूत एवं प्रभावशाली है। वे लोक को भी महत्व देते हैं और परलोक को भी। एक और वे सांसारिक भोग विलास की निंदा करते हैं और जीवन की निस्वरता की बातें करते हैं तथा दूसरी तरफ सामाजिक जीवन में व्याप्त विचलन, कटुता, विषमता आदि का विरोध करते हैं। इन कवियों ने श्रम का महत्व प्रतिपादित किया तथा हर सरीगली मान्यता का विरोध किया। यह सही अर्थों में जन काव्य है, जनोन्मुखी काव्य है, प्रजातांत्रिक मूल्यों का काव्य है और दलित अस्मिता का काव्य है। इनके प्रमुख ध्येय हैं समाज की विषमता का विरोध तथा मानववाद की स्थापना। धार्मिक पाखंड एवं जातिगत विद्वेष को इन कवियों ने साहित्य से निर्वासित करने का मजबूत काम किया है। इन्होंने आम आदमी में गौरव एवं स्वाभिमान भर दिया। निर्गुण पंथ की विचारधारा और इनकी प्रमुख स्थापनाओं ने बाद के दिनों में धार्मिक पाखंड, धार्मिक अंधविश्वास को कम करने में बहुत मददगार साबित हुआ है और साथ ही भारतीय जनमानस में, भारतीय मनीषा में तर्क शक्ति को प्रधानता देने, धर्म के मूल तत्व को समझने और धर्म के प्रति एक विशेष करके एक अंधविश्वास के हद तक पहुँचने में भारतीयों का ज्ञानवर्धन किया है। और इस वजह से ये निर्गुणीय संत कवि कई मायनों में आधुनिक लगते हैं। उनके विचार, उनके उनकी कही गई बातें आज भी जब भी कभी धार्मिक अंधविश्वास के खिलाफ इनके वाणियाँ काम में लाई जाती हैं और इनके वाणियों ने भारतीय मनीषा में, हिंदी साहित्य की परंपरा में धर्मनिरपेक्षता को मजबूत किया है। किसी खास धर्म के प्रति विशेष आग्रह या दुराग्रह को कमतर किया है। और जब भी हम कभी भी धार्मिक संप्रदायवाद के खिलाफ एक बेहतर माहौल बनाने की, बेहतर बौद्धिक पृष्ठभूमि की तलाश करते हैं तो उसमें ये हमारे संत कवि बरबस याद आते हैं। साथ ही साथ इन्होंने उस समय की सामाजिक धार्मिक मान्यता के अलावे उसके अतिरिक्त सामान्य जनजीवन में अपने आत्मस्वाभिमान को बचाए रखने की और अपने ज्ञान अभिमान को बचाए रखने की, साथ ही साथ अपने मूल कर्म के प्रति, अपने श्रम के प्रति, श्रम की प्रतिष्ठा दिलाने के प्रति इनकी वाणियाँ हमें मददगार साबित हो, होती हैं। यही नहीं, कई बार जो भारतीय गणतंत्र के लोकतांत्रिक मूल्यों के बीज भी इन संत कवियों में मिलते हैं, जैसे कि संत रैदास कहते हैं कि ऐसा चाहूँ राज में जहाँ मिले सबन को अन्न, छोट बड़ों सब सम बसे, रैदास रहे प्रसन्न। ये निर्गुणीय संत कवि सभी व्यक्तियों को भरपेट भोजन मिले, भरपेट अन्न मिले, मनुष्यता की बात हो, मानुष सत्य की बात हो, सबके मानवाधिकारों की रक्षा हो, सबके लिए कल्याण की भावना हो और किसी भी शास्त्र के बहाने, वेद के बहाने, किसी धर्म के बहाने किसी का भी शोषण नहीं हो, किसी पाखंड के तहत किसी का शोषण नहीं हो, इसकी पुरजोर वकालत ये निर्गुणीय संत कवि करते हैं। साथ ही साथ गुरु को ईश्वर से भी अधिक महत्व दर्जा, महत्वपूर्ण दर्जा देने की प्रक्रिया में वे एक प्रत्यक्ष रूप से मौजूद गुरु के प्रति अतिशय आदर और अतिशय सम्मान की भावना व्यक्त करते हैं। बनिस्बत एक एक अवधारणा के, एक स्थापना के। तो यह इस हिंदी साहित्य के भक्तिकालीन कालखंड के ज्ञानाश्रयी काव्यधारा के निर्गुण ज्ञानाश्रयी काव्यधारा के कवियों की प्रमुख विशेषताएँ रही हैं। इन कवियों ने कहीं न कहीं जो आधुनिक सोच पैदा की, जो अपने विचारों के बल पर एक आधुनिकता का बीजारोपण किया, वो आने वाले समय में भारतीय गणतंत्र को, भारतीय लोकतंत्र को मजबूत बनाने में बहुत ही प्रभावशाली साबित हुआ है। और इस वजह से ये निर्गुणीय संत कबीर संत कबीर, संत रैदास, ये सब हमें अधिक आधुनिक लगते हैं और लगातार इन पे अध्ययन की, इन पे मनन की और इनके कविताओं को नए सिरे से निरंतर व्याख्या की गुंजाइश बनी हुई है और इन पे व्याख्याएँ लगातार हो रही है।